हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? होप करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको मैथमेटिक्स का term 2 का syllabus बताऊंगा। तो सभी स्टूडेंट अपनी बुक के अंदर जो भी चीज़ मैं बताऊँ ना वो मार्क कर लेना, क्योंकि आपको पता है term 1 की तरह ही इस term 2 में भी आपकी काफ़ी चीज़ें कट हुई हैं। तो सभी चीज़ों को मार्क कर लेना या फिर अपनी फेयर नोटबुक में लिख भी सकते हो आप कि कौन कौन सा टॉपिक आपका कट हुआ है। तो वीडियो को मैं बिल्कुल टू द पॉइंट रखूँगा, बिल्कुल छोटी बनाने की कोशिश करूँगा वीडियो को, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। स्टार्ट करें फिर। तो आपको पता है term 2 में आपके टोटल 7 चैप्टर्स आएंगे। तो मैं आपको चैप्टर वाइज बताता हूं कि कौन-कौन से चैप्टर में कौन-कौन सा टॉपिक आपका कट हुआ है। सबसे पहला चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 4 क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, और इसके अंदर आपके दो टाइप के क्वेश्चन कट हुए हैं। पहला है आपका कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। अब हो सकता है देखो आपको समझ ना आए कि ये मेथड कौन सा है, क्योंकि हो सकता है कि आपके स्कूल में ये चैप्टर स्टार्ट ना हुआ हो, लेकिन मैं आपको बता दूं क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने के टोटल 3 मेथड होते हैं। पहला फैक्टराइजेशन, दूसरा कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड और तीसरा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो इन 3 मेथड में से 2 मेथड आपके syllabus में हैं और एक मेथड आपका कट हो चुका है। कौन सा कट हुआ है? कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड वाला टॉपिक आपका कट हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका x की पावर 4 वाले क्वेश्चन नहीं आएंगे। वैसे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन वो इक्वेशन होती है जिसमें x की पावर 2 हो, लेकिन इस चैप्टर में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिसमें x की पावर 4 है। तो जिस भी क्वेश्चन में आपको x की पावर 4 दिख जाए वो वाले क्वेश्चन आपको नहीं करने, क्लियर। तो x की पावर 4 वाले क्वेश्चन आपके syllabus में से कट हो चुके हैं, तो ये दो टॉपिक आपके नहीं आएंगे। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 5 अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, और इस चैप्टर में आपका एक तो एग्जाम्पल नंबर 16 कट हो चुका है, दूसरी आपकी जो एक्सरसाइज 5.3 है ना उसके क्वेश्चन नंबर 15 के बाद वाले जितने भी क्वेश्चन है वो कट हो चुके हैं। यानी कि आपको इस एक्सरसाइज के फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर 14 तक तो करने हैं, लेकिन 15 के बाद वाले क्वेश्चन नहीं करने। और जो आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन है वो भी आपका कट हो चुका है, क्योंकि काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर आपने ये तो बता दिया कि फिफ्टीन वाले, 15 के बाद वाले क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन जो फिफ्टींथ क्वेश्चन है वो भी नहीं आएगा, ठीक है। यानी कि आपको फर्स्ट से लेके क्वेश्चन नंबर 14 तक ही करना है, और एग्जाम्पल नंबर 16 भी आपका कट हो चुका है। इसके बाद है आपका चैप्टर नंबर 9 सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, और इस चैप्टर में आपका कुछ भी कट नहीं हुआ है, क्योंकि इस चैप्टर के अंदर सिर्फ आपकी एक ही एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नंबर 9.1। एक ही एक्सरसाइज थी तो इसमें से भी क्या-क्या कट करेंगे, तो इसलिए इसमें से कुछ भी कट नहीं हुआ है। तो ये चैप्टर आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर 10 सर्कल, और इस चैप्टर में से भी कुछ कट नहीं हुआ है, ये चैप्टर भी आपको पूरा करना पड़ेगा।
फिर आता है next chapter, chapter number 11 construction. इसमें आपके दो टाइप वाले क्वेश्चन कट हुए हैं। पहला है आपका division of a line segment in a given ratio, और ये जो एक्सटर्नली वर्ड है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 11.1 है उसमें आपके दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं जिसमें आपको लाइन सेगमेंट को दो टाइप से कट करना होता है। एक तो आप इंटरनली कट करते हो और दूसरा आप एक्सटर्नली कट करते हो, ठीक है। तो ये दो टाइप वाले क्वेश्चन आपको एक्सरसाइज नंबर 11.1 में मिलेंगे। तो जो इंटरनली वाले क्वेश्चन है वो आपको करने हैं, एक्सटर्नली वाले क्वेश्चन आपको नहीं करने, ठीक है। कंफ्यूज मत होना कि सर ने तो ये क्वेश्चन कटवा दिया, नहीं, आपके इंटरनली वाले syllabus के अंदर है, एक्सटर्नली आपके syllabus से बाहर है, ठीक है। ये चीज़ याद रखना, क्योंकि कुछ क्वेश्चन में ना डायरेक्ट आपको लिखा मिल जाएगा कि इस लाइन सेगमेंट को आपको एक्सटर्नली कट करना है, तो एक्सटर्नली वाले क्वेश्चन आपके नहीं आएंगे। नेक्स्ट है आपका also do not do questions where you have to construct a triangle. इस चैप्टर में कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें आपको ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना होता है, तो जिस क्वेश्चन में ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है वो आपके syllabus में से कट हो चुके हैं, तो ट्रायंगल वाले क्वेश्चन भी आपको नहीं करने। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है आपका chapter number 13 surface area and volumes, और इस चैप्टर में आपका जो फ्रस्ट्रम वाला टॉपिक है ना वो आपका syllabus में से कट है। और फ्रस्ट्रम आपका कौन से एग्जाम्पल बेस्ड है फ्रस्ट्रम टॉपिक के ऊपर, एग्जाम्पल नंबर 12, 13 एंड 14। तो ये तीन एग्जाम्पल आपके syllabus में से कट हो चुके हैं। और आपकी जो एक्सरसाइज नंबर 13.4 है, ये जो कंप्लीट एक्सरसाइज 13.4 ये भी आपकी कट हो चुकी है। क्लियर? तो एक्सरसाइज 13.4 फ्रस्ट्रम वाली ही एक्सरसाइज है, तो आप एक्सरसाइज नंबर 13.4 नहीं करेंगे और तीन एग्जाम्पल भी नहीं करेंगे। क्लियर? इसके बाद आपका लास्ट चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 14 स्टैटिस्टिक्स, और इस चैप्टर में आपका जो स्टेप डेविएशन मेथड है वो भी आपको नहीं करना। ये वैसे मेथड बच्चों को बहुत मुश्किल लगता था, तो आपके लिए अच्छी बात है कि ये मेथड आपका कट हो चुका है। और जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 14.4 है वो भी आपके syllabus में नहीं आएगी। क्लियर? और एक और चीज़ बता देता हूँ, बच्चे है ना ज़्यादातर कंफ्यूज होते हैं कि कुछ चैप्टर में आपको ऑप्शनल नाम से एक एक्सरसाइज मिलेगी जो कि आपके चैप्टर में लास्ट में मिलती है, हर चैप्टर में नहीं मिलती, कुछ चैप्टर में मिलती है। तो ऑप्शनल एक्सरसाइज हमेशा से ही, चाहे syllabus कट हुआ हो या ना हुआ हो, ये एक्सरसाइज हमेशा से ही syllabus से एक्सक्लूड होती है, यानी कि syllabus के अंदर कभी भी नहीं होती। ठीक है, तो आपको ऑप्शनल एक्सरसाइज भी नहीं करनी पड़ेगी। क्लियर? तो ऑप्शनल एक्सरसाइज के अलावा जो जो टॉपिक आपका कट हुआ है वो मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में, ऑप्शनल एक्सरसाइज भी आपको नहीं करनी। क्लियर स्टूडेंट्स? इन टॉपिक को ना आप ना वीडियो को पॉज करके अपनी फेयर नोटबुक में लिख सकते हो, या फिर आप अपनी बुक के अंदर भी कट वाला मार्क लगा सकते हो कौन कौन सा टॉपिक कट हुआ है। क्लियर? और अगर आप नोट नहीं करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आपको मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है इस pdf का, तो आपको ना नोट भी करने की ज़रूरत नहीं है, आप वो pdf download कर लेना। क्लियर? तो मैंने आपको कंप्लीट आपको syllabus बता दिया।
तो एक तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहता हूँ उन बच्चों को जिनका पेपर term 1 के पेपर अच्छे गए हैं, लेकिन अगर किसी बच्चे के किसी भी रीज़न की वजह से अच्छे नहीं गए हैं तो प्लीज़ आप घबराइए मत, परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपकी स्टार्टिंग भले ही अच्छी ना हुई हो, लेकिन आपकी एंडिंग बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। तो कहते हैं ना कि हार के जीतने वाले को ही बाजीगर बोलते हैं, तो अपने को बाजीगर बनना है। क्लियर? तो term 2 की अच्छे से तैयारी करो, क्योंकि आपके पास अभी फ़िलहाल term 2 की अपॉर्चुनिटी है। तो आप अभी से term 2 की अच्छे से तैयारी करोगे तो आपका term 2 के पेपर बहुत अच्छे जाएंगे। अभी से आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी। तो syllabus मैंने आपको बता दिया है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मैं आपको मैथमेटिक्स एंड साइंस का कंप्लीट syllabus करवाने वाला हूँ। तो सब्सक्राइब करने से ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे को फ़ायदा होगा, आपको भी फ़ायदा होगा। आपको भी term 2 की पूरी तैयारी करने वाली वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कमेंट करना चाहते हो तो कर देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और हाँ, अपने फ्रेंड्स को साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। बस, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and have a nice day.